आजादी के राराई करें जो इतिहास है वो बाकिर लोगों के लिए एक कर्पना है या इतिहास है मेरे लिए एक प्रत्यक्ष अनुभव है कारण मेरे पिटाजी नेशनल हिलेंड के ईटर से नहरु के और जेल गए थे 42 मोमेंड में उस समय मैं 12 साल का था आजादी या मेरी मैं 16 साल का था और जिस दिन आजादी मिली थी उस दिन रात को मैं यगा था मेरे माता जी जोतिशी होने के कारण उन्होंने आजादी के मुहुर्थ के बाद में बताया था इसलिए यही मैंने अपने विद्यासियों को बताया मैं उनसे कहूंगा कि शुरू करें भारत ने आजादी के बद्धे रात्री को तो चुना इसके बहुत से कारण है नमस्कार मैं संदीबट अपने जोतिश गुरू सरदीशी केरनाब जी को परणाम करते हुए उनके मार्ग दर्सन में इस विश्य को बता रहा हूं पहला कारण की बहुत सारे अकरांताओं ने भारत पर बार बार आकमंण किया उनको अपने ही देश को आजाद कराने के लिए बहुत सा संघर्स करना पड़ा अपनी जान की कुरवानी देनी पड़ी किसी ने भाई पिता तो किसी ने बेटा खोया हम उस समय की पीडा को अपने सब्दों में जान नहीं कर सकते क्योंकि हमने वह पीडा सहन नहीं की उनको देखो जिनोंने उस पीडा को सहा और उस समय के दोर को जिया हमें बागी कहा गया हमारे जोतिस गुरु स्री के इंदाव जी के पिता जी स्री के रामा राव जी जो एक सुद्दा सेनानी थे उन्होंने भी देश को आजा तेनाने के लिए संगर्स किया जेल जाना पड़ा और उनको भी बागी कहा गया वे नैशनल हिरार लखवार के मुखे संपादक तता इसके निर्मान करताओं में से एक थे वे कांग्रेश के सदसे थे अटल व्यारी वाजपई उनको बारतिय पत्रकारिता का द्रोना चारे कहते थे हसी मजाक में महात्मा गांधी उनको लड़ाकू पत्रकार कहते थे भारत क को आजाद करने के लिए बिटे संसद में विदेख पास किया गया जून उनिस्सोड़तालिस को समय दिया गया भारत को आजाद करने के लिए परंतु माउंग बेटे ने एक अलगी तारिक दी 15 अगस्त जिस समय जापा ने समर्पन किया उसी तारिक को भारत को आजाद करना चाते थे परंतु उनको सुरे नारण व्यास पंडित हरदेव सर्मा तिर्वेदी जी डाक्टर राजिंदर परसाद ने इस पर उनसे बादशित की कहा कि यह समय आजादी के लिए समय नहीं है उस समय रुख जाओ परंतु माउंट बेटन अपने जिद पर अडिग रहे सुरे जवाला नेरू ने मिटिंग पर मिटिंग की और रात्री 001 मिनट अभीजीत मोरत पर भारत का तरंगा जंडा लाल के लिए से फिराया और भाशन दिया यह ऐसा मोरत था जैसे किसी की यहांकों से काजल चुरा लेना परंतु उसको पता न लगे असुबता में भी बहुत सा सुबता हमें मिली किसी मोरत को चुनने के लिए आपको कुछ चीजों पर विशेष ध्यान देना पड़ता है यदि कारे स्तिर है तो इस तिर लगन कारे चल है तो चर लगन यदि कारे स्तिर वैच्छ दोनों है तो दूर्ष सवाब लगन को विशेष महत्र दिया जाता है इ एक सही मूरत बनता है तभी तो कहा जाता है कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता कहीं जमीन कहीं आस्मा नहीं मिलता धन्यवाद आगे आपको सीमानागपाल जी बताएंगी धन्यवाद संदीर जी भारत के लिए हमारे महान जियाध्शियों ने उस दवरान व्रिशब लगन को चुना विर व्रिशब लगन जो कि एक सिर लगन और सिर लगन के लिए एक पारे के लिए सिर लगन का होना बहुत ही अवशिध है इसी के साथ उन्होंने मीन नमाश को भी चुना मीन नमाश कुछ कर नमाश में आता है यह शुब माना जाता है किसी में महरत के लिए हम साथमे और आठमे भाव में कम से कम ग्रहों को रखते हैं ताकि कारे शेतर में हमारे रुकावटे ना है इन सब चीजों का ध्यान रखते हुए हमारे अनुभवी जोच्शियों पंडित हरदेब, शर्मा, दिर्वेदी और सुरह नारायन व्यास जी ने अभीजीत महरत का भी चुनाव किया अभीजीत महरत तालिस मिनट दो गड़ी का होता है यह दिन मान के मद्धे और रातरी मान के मद्धे में बनता है अभीजीत महरत के बारे में तुल्सी राजी ने भी चुहा है कि नौमी तिथी मदुपूरी ने राम चली तर्माना भी इसके बारे में बोला है नौमी तिथी मदुमार नीता शुकल पक्ष अभीजीत अडिप्रीता मद्दे दिवस अतितितन अधामा पामन काल लोक विश्वरामा इससे हमें बता चलते हैं कि राम जी का जो जनम था वह मद्ध अभीजीत महुरत के समय हुआ था अभीजीत महुरत का जानती है कि अभीजीत महुरत दिन के समय में आता है लेकिन अभीजीत महुरत अरिवश पुरान में आता है कि यह रातरी मद्धे में भी आता है शिरी क्रिशन जी का जो जनम था वह रातरी के समय अभी जीत मुरत में हुआ था। कहा है कि यह कल जुक के समस्त दोशों को शमन करता है। अंबनों कामला провाँ हो पूर्ण करने वाला है यस में कि समस्द वीचे से सुवन्ठे मल्स होता है और हमारे सारे कारे पूर्ण होते है। इसी तरह कुश्य नक्षत्र को वेवसाई और विध्या के आरंब में वेपार के आरंब में भी लिया जाता है क्योंकि ये कुण्डली के समस्ती दोशों करता है इसी लिए और कुश्य नक्षत्र के जब हमें चुनाब किया था तो भारत की कुंडली में हमें शनी की प्रत्थम दशा मिली थी जो कि वरिशब लगन के लिए योग कारक मानी दरती है इस तरह हमने देखा कि हमारे महान अनुभवी जोच्शियों ने स्थिर महुरत, स्थिर लगन, अभिजीत महुरत और कुश्य नक्षत्र का जुनाव किया जिसने की हमारे देश को एक मजबूत नीद करने का कारे किया इसी के साथ उस्दोरा कुंडली में बहुत ही सुन्दर योग बन रहे थे जिसे की हमें राजी बताएंगी धन्यवाद सीमा जी हमारे बहुत से सुन्दर योग जब उन्होंने बहुत सुन्दर अभी जीत मुरत, स्थिर लगन और पुश्य नक्षत्र दिया तो बहुत से सुन्दर योगों का भी ध्यान रखा हमारे जिद्वान जोट्शियों ने इप्ते भाव में पंज ग्रही योग जिसमें दश्मेश का जुना एक सन्यास योग बनाता है भारत सन्यासी और हमारे सादू संतों की भूम है यहां में तीसरे भाव से पांचों ग्रह हमारे नवम भाव भागेस्तान को देखकर हमारे देश को सम्रिद्शाली जैवोशाली तो बना ही रहे हैं साथ में हमें विश्वा अध्यात्य ग्रुदू की तरब भी ले जा रही है क्योंकि तीसरा भाव हमारा उपदेशक, विचारक और प्रचारक का भी है इसके साथ ही हमारी कुंडली में बहुत सुनर गजगेस्री योग बन रहा है चंद्र से केंद्र में गुरु का होना इस योग को बना कर भारत की गरिमा और मान सम्मान को बढ़ा रहा है इसके साथ ही हमारे जोद्शियों ने देखा कि भारत की कुंडली में तीसरे भाव में सरस्वती योग लगनेश शुक्र का सूरे चंद्र के साथ बैठना सरस्वती योग भारत विश्व को महान, प्रसित, इंजीनियर, विज्यानिक और डॉक्टर भी दे रहा है और इसके साथ ही साथ क्रिकोन के सौमियों का और साथ में दश्मेश का तीसरे भाव में बैठ कर एक महा राज्य योग बना रहा है इस जोग को जब हम तीसरे भाव में देखते हैं तो तीसरा भाव हमारा तीवी, मीडिया, फिल्म और साथ इस साथ पब्लिकेशन, प्लेखन और इसके साथ बड़ी एजेंसीज, टूर एंड ट्रेवलन का होने के कारण यहां चंद्रमा भी है और चंद्रमा जल का कारण है तो हमारी नेविगेशन भी विश्य में बहुत विशाल और भारत को प्रिसिद्धी परदान कर रही है इसके साथ साथ हमारी कुंडली में प्रिराजियोग अश्टुमेश का छटे बाहों में बैठ कर सरल योग को बना रहा है जो बहुत शुब है और साथ में शंक योग, अनफाग और अकृती योग, धन योग, वासुमान योग और साथ ही साथ कर्म जीवी योग बना कर हमार कुंडली को बहुत बल दे रही हैं, जिससे कि हमारा देश आगे बढ़ता ही जा रहा है, आगे का जया जी धन्यवाद राजी, जैसा कि आप सभी देख रहे हैं कि ये जो समय था, तालखंड वो बहुत ज़्यादा अशुब था, ऐसे में हमारे जोट्षी उने, अपने देश के निर्मार के लिए और उसको शक्तिशाली बनाने के लिए, गुर्थ की महत्ता को समस्ते वे, पाच चीजों से मिलकर वसुता बनता है, जिसमें तिथी, वार, लचत्र, योग और करन होते हैं, ये पाचों चीजें सूर और चंद्रमा की गति से मिलकर बनते हैं, उस दिन प्रिष्न चतु नशी तिथी थी, जोकी एक अशुब तिथी होती है, जिक्ता तिथी होती है, पर अल्तु ब्रहत पर आशर होराश रास्तर में इस पश्ट कवर पर दिया गया है, कि क्रिष्न चतु नशी तिथी के छे भाग करने चाहिए, और इसका जो प्रथम भाग होता है, मा किसी भी कारी के लिए शुग होता है, तो यहां पर हमारे महान जोथ्षियों ने बहुत सूजबूज के साथ प्रथम भाग का चैन किया, उसके बाद हम आजाते हैं वार पर, तो उस दिन गुरुवार था, जैसा कि हम सबी को पता है कि उस दिन गुरुवार को हम मांगली कार, रशनात्म कार, स्ट्शिक कार आदि करते ही करते हैं, साथी साथ यह वार चुनने से ह आजात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्या पर निखा गया है कि जब चंद्रमा पुष्य नचत पर गोचर करता है तो हर प्रेकार के अनिस्ट का भंग करता है। सिद्ध नमक बना हुँआ था जो कि जमारे कारे की सफल्ता की पुर्णावती को ही गिखा रहा हैं जो की देवताग के जी होते मेराद की ओर जुकाता हूँ भी दिखाता है साथी साथ माज दशक के रूप में पुरे विष्ट में पस्थुत कर रहा है अब मैं आ जाती हूँ करण पर उस दिन विष्पी करण था तिखी का आधा भाग करण होता है और विष्पी करण जब भधरा पिछवी पर होती है पटवारे का दाश भी हमें जेलना पड़ा था जिसका प्रभाव ये वाथा कि लाकों लोग की मित्व हुई थी अच्छे योगों के करण हमारा देश आगे बढ़ता चला जया उस दिल हमारे जोट्सियों ने शुक्रवार की होरा ली जो कि हमारे देश की कुंड़नी का ल कि यहां पर किया और शुक्राशी में शुबह निर्मार में शुबह बिंदों के साथ स्वा लूख हमारा देश किल कि जाने का प्रयास किया कि हम अतिशीग खाध्यान में आत्म निर्भर बन गए और इस प्रकार हमारे देख हमारे बहार जोटियों के योगदान से निर्भाद आगे बढ़ता चला गया और तूरे विश्य को अच्रे ले डालता चला गया और इसके शक्ति का परिचे अब प्रियमबद आज ही बताए भारत और पाकिस्तान की कुण्ली का तुलनात्मक अध्यान भारत वर्ष की कुण्ली में ग्रेशब लगन इस्तिर लगन है जिसकी वज़े से आज भारत में इस्तिर्टा बनी होई है पाकिस्तान की कुण्ली में नीश लगन चल लगन है इसमें इस सित्यां बदलती रहती ह सब्सक्राइब करें देश का विभाजन हुआ और एक अन्य बंगला देश का निर्माण हुआ भायत वर्ष में लगनी शुक्र पंचमेश गुद्र नौमेश शनी तीनों पिर कौनेश तिते भाव में तिती शंद्मा के साथ जिराजमान जिससे भायत वाशी अत्यंत परिश् राची में रात का जन्म महा भागे योग का निर्मान कर रहे हैं जोती भागेशाली योग है और गज के स्रीयोग तो भायत वर्ष की करीमा को संपन्ता को तर्शाही रहा है पाकिस्तान की कुली में लगनीश मंगर तीसरे भाव में चतुटीश चर्णमा के साथ बैठा है तथा पितेश का चतोतेश का इस्थान परिवर्टन होके खली योग का निमान हो रहा है। खली योग जिसकी भाव से बनता है उस भाव की आनी करता ही है। इसलिए यहां के राज्य में लगातार अवरोद आते ही रहते हैं जिसके सामाज एक, आर्ट एक, राजन एक समस्याओं का सामना इन्हें करना पड़ता है। परेपन्ष को दर्चाता है और चन्रमाभी चतुठीश होके अपने से द्वादश में बैठके तिर इनके राज्य सिंगासन का वेदर्चा रहा है। भारत की कुली में दीवन का एकादश भाव मीन राशिक दीन आइन में लगन बन गया है। तथा दीवन का लगने शुपर दीन आइन में एकादश श्णी के साथ इस आदश भाव में खिसा पिक है। जिसे की हम कह सकते हैं भारत वर्च उन्नती और तरगती के पत्तर लगाता आगे बढ़ा है। पाकिस्तान की कुली में दीवन का अश्तंभाव प्रश्टिक राशिक दीनाइन में लगन बन गया है। जो की से से चिपी यंत्राओं को प्रदिशित कर रही है। भारत वर्च की कुली में अश्टमीश और रिकादकीश गुरु चटे भाव में बैठतर वित्रीत राजयोग बना रहा है। जो की छटे भाव में बैठता है दर्शाम, स्वादल और दिखते भाव में से द्रश्टि दे रहा है। अच्छा धनो पार्दन कर रही है। पाकिस्तान की कुली का नाउंदेश द्रवात के सब्सम्भाव में बैठ गया है गुरु जो की विदेशों से समझता है और विगमादा है तो तर्शाता है और इंगियां लगाता है प्राव्लम्स अपरी रही है। भारत की कुली में उच्छस राहों का लग में होने के कारवशन देश्वासी टेक्निकल विद्ध्याओं में पारंगत हैं जैसे डॉक्तर, इंगीमियर, आर्किटेग, साइंटिस्ट आदी पर्मानों परिशन का होना तथा चन्रियान का इस पेस में जाना इसके सफल उदा पाकिस्तान की कुली में राहो दित्धे भाव में बैठका धनोंपार्जन भी आनधिक तरीके से दर्शा रहा है, अश्वेश मंगल की दश्भाव़ पे दर रिश्की है, इसे हम कह सकते हैं कि इनकी के इंड़तिकों सारे ही भाव दिख़ने हैं, इनकी पाकिस्तान की कुली इंदीश में कोई भी वैस्ताइक कार्य मिल्टी की द्वारा ही संपन होता है भारत की कुंदी में नवम हाओ धर्न और आध्यात हुता है यहाँ पर श्यनी मंगल दोहों की दरिश्टी आ रही है जिसके कारण कुछ समाजी अक्तामाजिक चत्व हमारी धारदिक भावनाओं को केश कहुंचाते उठी जरादि違ते हैं साथ ही हमारे सामजे क्योंघ्योजन में खस्पशीप करते रह दे हैं पाकिस्टाम की कुम्ली इनका वेस्टाइक के सभी कुछ डावाडोल हो गया है जिससे इनकी हाँ अब वस्थाइन, संघर्ज, राजबितिक, तूटिपोल गाओं पर लगातार आते ही रहते हैं सल्सरूप पाकिस्तान की आते किस्थी बिलकुल बिगड़ चुकी है वर्तमान में वहाँ पर आतरिवाज का बोल बला है इस पतार हम कह सकते ही कि हमारे महांत ज्योक्षियों ने आजादी की घोशना ग्रहों के आधार पर योगों की स्थिति को देखते हुए और वर्तमान दशाओं को समगते हुए सही मौदत में नहीं ही आगे हमारे शद्धी गुरुजी श्री केंदाव बताएं और भारत की आजादी से बहुत से जो फार्दे हुए हैं है उन्मेरे हिसाफ छे सबसे बड़ा वादा यह ठाट कि दुनिया के इतिहास में जौ सबसे बड़ा लुटेरा था अंग्रेज उससे हमने पिंट छुड़ा लिया क्यों सबसे बढ़ा रिउट्याजा कह रहा हूँ पुदिशाची एक महिला एकनोमिस ने हिसाब दिया है क्यांग्रदों ने 45 से लेकर 54 ट्रिलियन पाउंड लूटे इंडिया सी एक ट्रिलियन कितना होता है एक ट्रिलियन होता है 26 लाख करोड अब 26 लाख करोड इंटू 45 या 52 आप करें कितना मिलेगा और पाउंड थे वो पाउंड क्या होता है उसमें 100 रुपए और होंगे एक एक पाउंड में अब इसको आप रुपए बना कर लिखना शुरू करें तो कानपूर से नाटपूर पहुंच जाईएगा इतना ज्यादा पैसा खाईए तो अंग्रेश के जाने से हमारा वो बचा दूसरा बिटिश राज में आप लोग तो नहीं थे माचो था 16 साल का समय जब हिंदूस्तान आज़ार हुआ मुक्मरी होती थी फिमीन सोते थे 35 करोड देश के आबादी वंग्डा देश और पाकिस्तान मिराकर वहां पर लोग भूके मरते थे आदार होने के बाद हमारी आबादी अब है 140 करोड और कोई भूके नहीं मरते साल में तीन फ़सल होते हैं जब तूसर में एक फ़सल होता था तो हमने सप्रकार से उन्यति किया है अंग्योजों के जाने के बाद और इसकी वज़े से अनमहात्मा गांधी और बाकी सुटंत्रा सेनानियों के बहुत आभाड़ी है इतना कहके मैं समाप करता हूं इसी के साथ सबको नमस्कार करते हुए जैहिन सबकी तरफ से जैहिन जैहिन